अगर हमारे पास कोई भी अनुक्रम दिया हुआ है तो उस अनुक्रम का सीमा बिंदु क्या होता है, सीमा बिंदु की परिभाषा क्या है। मान लीजिए एक अनुक्रम परिभाषित है एक्सएन, तो उस स्थिति में अल्फा जो है वो इस अनुक्रम एक्सएन का सीमा बिंदु कहलाता है यदि इसमें यह कंडीशन अप्लाई होती है कि इस बिंदु के नज़दीक सामीप्य में, नेबरहुड में इस अनुक्रम के इनफाइनाइटली मेनी पॉइंट्स एग्जिस्ट करते हो। लिमिट पॉइंट, नॉर्मल सी कंडीशन बता रहा हूं। अगर मैं सीक्वेंस को एक सर्कल की फॉर्म में रिप्रेजेंट कर दूं कि ये एक सीक्वेंस है, इस सीक्वेंस के सारे एलिमेंट्स इसके अंदर आ रहे हैं और ये बाउंडेड है, बाउंडेड होना कंपलसरी है हमारे पास, तो ये जो पॉइंट है वो लिमिट पॉइंट कहलाएगा। ये पॉइंट लिमिट पॉइंट, ये सर्कल जो है वो लिमिट पॉइंट्स कहलाएंगे, क्योंकि इससे बाहर कोई भी एलिमेंट नहीं होगा, इसके अंदर अंदर एक्सएन के सारे एलिमेंट्स विद्यमान होंगे। अब अगर नॉर्मल कंडीशन में हम कहें तो इस अल्फा को हम लिमिट पॉइंट कहेंगे इफ इस अल्फा के नाइबरहुड में, नाइबरहुड का मतलब बिल्कुल नजदीक में, सामीप्य में, इस एक्सएन के इनफाइनाइटली, ये जो इनफाइनाइटली मैनी एलिमेंट्स इसमें विद्यमान होने चाहिए, अनंत पद इसमें अनुक्रम के आने चाहिए, तब इस अल्फा को सीमा बिंदु कहते हैं, अन्यथा अल्फा सीमा बिंदु नहीं है। आई बात समझ में? परिभाषा के रूप में कुछ इस प्रकार से लिखेंगे कि एक्सएन, अनुक्रम एक्सएन का सीमा बिंदु अल्फा कहलाता है यदि एक एप्सिलॉन ग्रेटर देन जीरो इस प्रकार से हो कि एक्सएन माइनस अल्फा की वैल्यू जो आएगी वो लेस देन हो एप्सिलॉन से, यानी अनुक्रम के प्रत्येक बिंदु की अल्फा से जो दूरी है वो हमेशा क्या हो, एप्सिलॉन। कुछ निश्चित मान में, अनंत पद कह रहे हैं हम, अनंत पद का मतलब कुछ डेफिनेट टर्म्स में हमारे पास अल्फा क्या अंतर जो है वो एप्सिलॉन से स्मॉलर आता हो, अर्थात अनुक्रम और अल्फा के मध्य जो दूरी है वो बहुत कम हो। उस अनुक्रम के कुछ अवयव अनंत पदों के मध्य और अल्फा के मध्य जो दूरी है वो बहुत कम हो, तो उसे हम अनुक्रम के सीमा बिंदु कहते हैं।
चक्री।
अनुक्रम की सीमा या लिमिट ऑफ ए सीक्वेंस, एक <coughs> सीक्वेंस परिभाषित की गई है एक्सएन, एल जो है वो इसकी सीमा कहलाती है यदि एप्सिलॉन एक ऐसी वैल्यू इसमें विद्यमान है कि x n minus L smaller than हो एप्सिलॉन से, या एक्स एन बिलोंग करता है एल माइनस एप्सिलॉन और एल प्लस एप्सिलॉन से, for all n greater than N zero. एक डेफिनेट वैल्यू के लिए ये कंपलसरी है कि एक, अ, फिक्स नेचुरल नंबर्स के बाद में हमारे पास जो भी स्टेप्स आ रहे हैं वो एल माइनस एप्सिलॉन और एल प्लस एप्सिलॉन के इन बिटवीन आते हों। यहाँ कुछ ही अवयवों के लिए ये हम कंडीशन ले रहे हैं, सभी अवयवों के लिए पूरे अनुक्रम के लिए विद्यमान हो ये कंपलसरी नहीं है। इसमें एक तो ये पार्ट कि हम इसको ये कहते हैं एक्स एन जो है वो अभिसर्त है एल की ओर। अगर इसकी सीमा जो है वो एल है तो इसका मतलब एक्स एन जो है सीक्वेंस जो है वो एक कन्वर्जेंट है एल की ओर, यानी एल की ओर जा रही है। एक्स एन का जो मान है वो एक निश्चित मान की ओर गति कर रहा है, एक निश्चित मान प्राप्त कर रहा है। जैसे जैसे एन का मान बढ़ता जा रहा है एक डेफिनेट वैल्यू की ओर मूव कर रहा है। जैसे एक्स एन बराबर एक बटे एन आ जाए तो जैसे जैसे एन का मान रखते जाएँगे वैसे वैसे इसका मान जो है वो लगातार जीरो की ओर बढ़ता जाएगा। अगर जीरो की ओर बढ़ता जाएगा तो जीरो उसकी लिमिट है। हमारे पास जैसे जैसे एन की वैल्यू इंक्रीज होती जाएगी वैसे वैसे वो जीरो की ओर मूव करता जा रहा है, एक डेफिनेट पॉइंट की ओर मूव करता जा रहा है, इसलिए जीरो को हम लिमिट कहेंगे उस केस में। यहाँ पे इसको इस फॉर्म में भी लिखा जाता है, limit n tends to infinity पर x n is equal to L. अगर सीमा एल है, सीमा बिंदु नहीं है, सीमा एल है, ठीक है, तो एवरी, अ, जो लिमिट है वो लिमिट पॉइंट होगा, लेकिन every limit point is can not be a limit. भी प्रत्येक सीमा बिंदु जो है वो सीमा नहीं हो सकती, लेकिन प्रत्येक सीमा जो है वो क्या होगी, सीमा बिंदु जरूर होगी, अवश्य होगा, क्योंकि किसी भी अनुक्रम की सिर्फ एक ही सीमा होती है। सीमा बिंदु अनेक होगी लेकिन सीमा क्या होगी उसकी, एक होगी, और उसको हम एल से रिप्रेजेंट करेंगे। डेफिनेशन ऑलमोस्ट सेम है, लेकिन इसमें एक ही डिफरेंस आता है कि ये लिमिट जो होती है वो एक सिंगल आएगी, लिमिट पॉइंट मैनी आएँगे, इनफाइनाइटली मैनी। आई बात समझ में? लिख लो परिभाषा। अभी सारी अनुक्रम की परिभाषा कर रहे हैं, ये परिभाषा सेम ही रहनी है पूरी बुक के अंदर, जब बार बार करेंगे टॉपिक्स बदलते रहेंगे, सिर्फ, अ, इसके जो डेफिनेशन है वो चेंज नहीं होगी। अभिसारी अनुक्रम, एक अनुक्रम एक्सएन दिया हुआ है, ये एक्सएन जो है अनुक्रम है वो अभिसारी या कन्वर्जेंट कहलाता है। If and only if the limit of xn is finite.
अगर कोई भी सीक्वेंस है उसकी लिमिट फाइनाइट आ जाए, अभी अभी हमने लिमिट को डिफाइन किया था एल से, अगर एल जो है वो एक डेफिनेट वैल्यू आ जाए, दो आ जाए, तीन आ जाए, जीरो आ जाए, माइनस दो, माइनस एक, माइनस चार, कोई भी एक निश्चित मान को प्राप्त करता है तो उसे अभिसारी अनुक्रम कहते हैं। यानी अगर अनुक्रम जो है वो लगातार हमारे पास किसी अनुक्रम में बहुत सी संख्याएं आएंगी, वो किसी एक निश्चित मान की ओर गतिमान है, अभिसर्त है। अभिसर्त का मतलब है कि वो लगातार एक निश्चित मान की ओर जा रहा है, तो उस स्थिति में उस निश्चित मान की ओर जाने के कारण उसे अभिसारी अनुक्रम कहेंगे। एक डेफिनेट वैल्यू की ओर मूव कर रहा है इसलिए वो अभिसारी अनुक्रम है। उसके बाद में आएगा हमारे पास सेकंड डेफिनेशन इसमें अपसारी या divergent sequence. देखो अगर लिमिट ऑफ एक्स एन, ये limit of x n is not finite, finite नहीं हो, फाइनाइट नहीं होगी तो क्या होगी, या तो प्लस अनंत होगा या माइनस अनंत, दोनों में से कोई एक पार्ट आता हो, चाहे इनफाइनाइट प्लस का आ जाए चाहे इनफाइनाइट माइनस का आ जाए, बट डेफिनेट वैल्यू को गेन नहीं करता है, तो उस कंडीशन में इसे हम अपसारी अनुक्रम कहेंगे। कैलकुलेट कैसे करेंगे? मेथड हमारा वही है, limit n tends to infinite पर हम एक्स एन की वैल्यू निकालेंगे। अगर ये एल फाइनाइट आ जाता है तो, तो हम कहेंगे कि ये अभिसारी अनुक्रम है, और अगर limit n tends to infinite पर एक्स एन की जो वैल्यू है वो प्लस माइनस इनफाइनाइट आती है तो अपसारी अनुक्रम है। और एक और आएगा हमारे पास दोलनीय अनुक्रम, ऑसिलेटरी सीक्वेंस। ऑसिलेटरी सीक्वेंस का मतलब है कि अगर इसकी डेफिनेट वैल्यू ना अभिसारी हो ना अपसारी हो तो दोलनीय अनुक्रम होगा। एक डेफिनेशन तो ये कह सकते हैं, अभिसारी भी नहीं है और अपसारी भी नहीं है तो क्या होगा, दोलनीय अनुक्रम होगा। दूसरी डेफिनेशन ये भी कह सकते हैं कि वो कोई दो मान को व्यक्त कर रहा हो, एक डेफिनेट वैल्यू नहीं आ रही हो। जैसे आ, कुछ मान के लिए तो वो प्लस एक आ रहा है और कुछ मान के लिए माइनस एक। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास माइनस एक की पावर एन ले लें अगर एन का मान एक लेंगे तो प्लस एक आएगा और माइनस एक आएगा, दो लेंगे तो प्लस एक, तीन लेंगे तो माइनस एक, चार लेंगे तो। अगर पावर सम संख्या आ रही है तो प्लस एक आएगा, विषम संख्या आ रही है तो माइनस एक आएगा। <coughs> निश्चित मान तो नहीं आ रहा, प्लस एक और माइनस एक बीच में ऑसिलेट कर रहा है, वो दोलन कर रहा है, इसका मतलब ये एक ऑसिलेटरी सीक्वेंस है। ये जो ऑसिलेटरी सीक्वेंस है तो वो दो प्रकार के होंगे, परिमित भी हो सकते हैं और अपरिमित भी हो सकते हैं। परिमित और अपरिमित कैसे? एक हो सकता है कि इसकी वैल्यू माइनस अनंत और प्लस अनंत के बीच में आता हो, अपरिमित हो जाएगा। और अगर डेफिनेट वैल्यू आ रही है माइनस टू और प्लस टू, तो उसे फाइनाइट ऑसिलेशन भी कह सकते हैं और इनफाइनाइट ऑसिलेशन भी कह सकते हैं। वो ऑसिलेशन पर डिपेंड करेगा कि ऑसिलेशन की वैल्यू अगर फिक्स आ रही है तो फाइनाइट हो जाएगा, अगर फिक्स नहीं आ रही है, इनफाइनाइट आ रही है तो इनफाइनाइट ऑसिलेशन हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल ये बन जाए माइनस एक की power n infinite, sorry n. अब अगर एन की वैल्यू इनफाइनाइट लोगे तो एन अगर हमारे पास पॉजिटिव <coughs> इनफाइनाइट भी हो सकता है और नेगेटिव इनफाइनाइट भी हो सकता है, दोनों में ऑसिलेट करेगा। अगर पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों इनफाइनाइट बन सकते हैं, इसे हम इनफाइनाइट ऑसिलेशन कहेंगे, जबकि ये क्या है, फाइनाइट ऑसिलेशन है। तो अभिसारी लिमिट पॉइंट फिक्स आ जाए, डेफिनेट आ जाए, अपसारी अगर limit point plus minus infinite आ जाए, प्लस इनफाइनाइट भी हो सकता है, माइनस इनफाइनाइट भी हो सकता है, बट एक फिक्स वैल्यू होगी, आइदर प्लस इनफाइनाइट होगा और माइनस इनफाइनाइट होगा। जैसे एन है, अगर हम x n is equal to n ले लेते हैं तो ये अपसारी अनुक्रम है, क्योंकि उसका जो मान लेंगे limit n tends to infinity पर एन का मान जब ज्ञात करेंगे तो अनंत आएगा, प्लस अनंत आ गया, अपसारी है। एन स्क्वायर ले लें, अनंत आएगा, अपसारी है, ठीक है। लेकिन अगर उसको इस तरह में हमने परिभाषित कर दिया तो वो प्लस अनंत और माइनस अनंत के बीच में ऑसिलेशन करेगा। हमें कंफर्म नहीं है कि प्लस इनफाइनाइट होगा या माइनस इनफाइनाइट होगा, इसलिए उसको ऑसिलेटरी सीक्वेंस कहेंगे और वो इनफाइनाइट ऑसिलेटरी सीक्वेंस होगी।